जय हिंद दोस्तों, मैं abhishek_matlabi, आप सभी का हमारे YouTube channel UPKAR study में स्वागत है। दोस्तों आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ आए हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे बिहार में महाजनपद। महाजनपद 16 महाजनपद थे। कितने थे? 16 जन महाजनपद। 16 महाजनपद में बिहार से संबंधित 3 महाजनपद थे, मगध, अंग और लिच्छवी। ये 3 महाजनपद बिहार से ही संबंधित है। हमेशा ये क्वेश्चन पूछता है कि बिहार में कितने महाजनपद हुआ करते थे, तो 3 महाजनपद हुआ करते थे। और हम लोग उसको बारीकी से, तीनों को बारीकी से पढ़ेंगे, मगध को, अंग को और लिच्छवी को। तो चलिए आज चलते हैं मगध की ओर। कहाँ चलते हैं? मगध की ओर। दोस्तों मगध में <clears throat> सुना ही होगा, हिस्ट्री पढ़ते ही होंगे आप लोग भी, 8 9 टेंथ में पढ़े, फिर उसके बाद कंपटीशन वगैरह में पढ़े कि मगध जम महाजनपद, मगध साम्राज्य दुनिया का सबसे शक्तिशाली साम्राज्य था। जब बुद्ध, बुद्ध के जीवन काल के समय, जैन जब थे उस समय मगध साम्राज्य क्या था, सबसे शक्तिशाली साम्रा-, शक्तिशाली साम्राज्य हुआ करता था। ठीक है, तो मगध महाजनपद के बारे में हम पढ़ेंगे। आइए देखते हैं मगध जनपद में क्या-क्या है जो क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य सर्वप्रथम इसका उल्लेख अर्थवेद में मिलता है। ठीक है, नोट करते चलिए। जी हाँ दोस्तों, हम बार बार बोल रहे हैं कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, bpsc, बिहार ssc और ssc लिए भी और biharpolice bihargaroga के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आप लोग नोट करते चलिए। ठीक है, <clears throat> तो क्या है कि मगध सर्वप्रथम उल्लेख अर्थवेद में मिलता है। किस में मिलता है? मगध का उल्लेख सर्वप्रथम किस में मिलता है? अर्थवेद में मिलता है। एक क्वेश्चन है यहाँ, याद रखिएगा, आप नोट कीजिए कि अभियान, अभियान, ठीक है, अभियान चिंतामणि, अभियान चिंतामणि के अनुसार मगध को कीकट कहा गया है। अब सब आदमी जानते होंगे कीकट कहा गया है मगध को, ठीक है, लेकिन किसने कहा ये नोट नहीं किए हैं, तो आप नोट कर लीजिए कि अभियान चिंतामणि आचार्य बोलिए या उस समय का विद्वान बोलिए, जो भी बोलिए, वो अभियान चिंतामणि उनका नाम था। उनके अनुसार मगध की, मगध को क्या कहा गया है? कीकट कहा गया है। ठीक है, अब इसकी सीमा, मगध की सीमा पढ़िएगा, मतलब चौहद्दी। ठीक है, मगध का चौहद्दी क्या था? तो उत्तर में गंगा, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम। तो उत्तर में गंगा था, ठीक है, और दक्षिण में विंध्य पर्वत, दक्षिण में विंध्य पर्वत, ठीक है, दक्षिण में विंध्य पर्वत, पूरब में चंपा था और पश्चिम में सोन नदी। पश्चिम में कहाँ था? सोन नदी। तो इसका चौहद्दी क्या हुआ? उत्तर में गंगा, दक्षिण में विंध्य पर्वत, पूर्व में चंपा और पश्चिम में सोन नदी। गंगा जी मतलब गंगा नदी, दक्षिण में विंध्य पर्वत मतलब मध्य प्रदेश और बिहार झारखंड का जो क्षेत्र था, ठीक है। पूर्व में चंपा मतलब चंपा नगर भागलपुर मुंगेर में पड़ता है, जो अंग की राजधानी भी थी चंपानगर, ठीक है। तो चंपा पूर्व में <clears throat> और पश्चिम में सोन नदी, सोन नदी मतलब सोन नदी आपको पटना और पटना और आरा के बीच में नदी मिल जाएगी, वही सोन नदी, वो पश्चिम सीमा था किसका, मगध का। अब आइए मगध की रा, राजधानी सब जानते हैं, जानते हैं ना, मगध की राजधानी कहाँ है, गृहब्रिज। देखिए राजगीर या गृहब्रिज मगध की राजधानी हुआ करती थी, ठीक है। जो राजगीर है ये जैन बोलिए और बौद्ध बोलिए, ये दोनों धर्मस्थली है राजगीर। राजगीर आप कभी गए होंगे घूमने के लिए, बहुत बढ़िया जगह है राजगीर, घूमने वाला जगह है। बिहार में टूरिस्ट पैलेस है जैसे गया, बोध गया, राजगीर, ये सब बहुत बढ़िया जगह है। तो ये जो राजगीर है वो राजगीर पांच पहाड़ियों से घिरा है। पूछता भी है, देखिएगा, मिलेगा भी आपको, गूगल वगैरह करिएगा चाहे कहीं पढ़िएगा, तो राजगीर का पांच पहाड़ियों से घिरा है, ठीक है। प्राचीन गणराज्य में अगला देखिए क्या कहता है कि प्राचीन गणराज्य में गंगा घाटी में लगभग दस गणराज्य थे। गणराज्य मतलब गण मतलब जन, जन मतलब गण मतलब जन, राज्य मतलब जन राज्य मतलब कि वहां पर गणतंत्र था, ठीक है। दस गणतंत्र था, दस गणतंत्र राज्य थे। तो ये आपको कहीं नहीं, हम दसों दसों का नाम बताने जा रहे हैं, ये आपको बहुत ही कम वीडियो में मिलेगा, बट हमने आपके सामने लेके आया है, आप इसको नोट करते चलिए, ठीक है। तो दस गणराज्य है, प्राचीन गणराज्य मतलब गंगा घाटी, गंगा के क्षेत्र में जितने से क्षेत्र थे, जैसे गंगा के क्षेत्र में कौन कौन हो गया, जैसे आपको आ जाइए पटना, उधर वैशाली आ जाइए, फिर उधर बक्सर आ जाइए, फिर बनारस आ जाइए, सब गंगा का क्षेत्र था, ठीक है। तो उसके आसपास में दस गणराज्य हुआ करते थे, भली बात है, ठीक है। तो उसको दस दसों गणराज्य कौन कौन सा है नोट कर लीजिए भाई, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आप नोट करते चलिए, कभी कभी पूछता भी है आपको, सेट प्रैक्टिस मारिएगा उसमें आपको मिलेगा कि इस गणराज्य का आ, कौन से जगह पर, मतलब कि कौन से जगह का स्थान से संबंधित है, ये गणराज्य कौन से स्थान संबंधित है, ठीक है। तो पहला आते हैं, क्या लिखा हुआ है, कपिल वस्तु। कपिल वस्तु नेपाल स्थान से, मतलब नेपाल के <clears throat> मतलब नेपाल ने कपिल वस्तु कहाँ था, नेपाल में, ठीक है, नेपाल से संबंधित है, ठीक है। अब है भर्ग या सुसुमार पर्वत, ये दूसरा गणराज्य है भर्ग या सुसुमार पर्वत, ये मिर्जापुर यूपी या चुनार, मिर्जापुर या चुनार जो यूपी में है वहाँ से संबंधित था, उस स्थान पर ये भर्ग या सुसुमार गणराज्य हुआ करता था। अब है केशपुत्र का कलाम, केशपुत्र का कलाम गणराज्य पंचाल बरेली में, पंचाल बरेली कहाँ है, यूपी में, वहाँ से संबंधित था। अब आते हैं चौथा, कुशीमारा के मल्ल, ठीक है, कुशीमारा के मल्ल गणराज ये भी यूपी से संबंधित था। अब देखिए क्वेश्चन पूछता है भाई कि केशपुत्र के कलाम को का गणराज्य कौन से स्थान से संबंधित था? तो केश पुत्र के कलाम पंचाल बरेली या यूपी से, ठीक है। कुशीमारा के मल तो यूपी से। अब है पावा के मल, पावा, पावा जगह गणराज्य है, वो कहाँ के है? यूपी से संबंधित है। पावा गणराज्य मल का कहाँ? यूपी से। अब है पीपली वन के मरीच या मौर्य, ठीक है, इसको मरीच भी बोल सकते हैं, मौर्य आपको हमेशा मिलेगा भी कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आप देखिएगा तो आपको मिलेगा ये चीज़। पीपली वन के मरीच या मौर्य साम्राज्य या मौर्य गणराज्य कहाँ, कौन सा क्षेत्र में था? हिमालय क्षेत्र में था, ठीक है। हिमालय से लेके यूपी के बस्ती तक था, यूपी के बस्ती तक था, ठीक है। कौन? पीपली वन के मरीच या मौर्य गणराज्य। अब आया है सातवां है आयकल्प के बुली, आयकल्प के बुली ये शाहाबाद बिहार से लेके मुजफ्फरपुर के क्षेत्र में था, ठीक है। कौन? आयकल्प के बुली गणराज्य, ठीक है। दूस अगला है वैशाली के लिच्छवी, ठीक है। ये लिच्छवी साम्राज्य, ये गणराज्य बहुत शक्तिशाली हुआ करता था, बौद्ध के समय में इसको सबसे शक्तिशाली बनाया बताया गया था लिच्छवी, ठीक है। वैशाली के लिच्छवी गणराज्य, इसकी राजधानी या इसका बोले तो इसका स्थान मुजफ्फरपुर बिहार, ठीक है, मुजफ्फरपुर बिहार वैशाली, ठीक है, वैशाली। तो वैशाली के लिच्छवी कहाँ थे? मुजफ्फरपुर और वैशाली के स्थान से प्राप्त हुए, मतलब वहीं पर ये गणराज्य भली भांति फली फूली हुई थी, ठीक है। अब है रामग्राम के कोलिये, रामग्राम के कोलिये गणराज्य, ये रामपुर देवरिया यूपी से संबंधित है। कौन से जगह पर मिला है? रामगर रामग्राम के कोलिये गणराज्य, ये रामपुर देवरिया यूपी में जो है वहां पर ये गणराज्य था। अब मिथिला के विदेह सुने ही होंगे, नाम तो सुना ही होगा मिथिला, ठीक है। तो मिथिला के विदेह कोसी नदी बिहार, कोसी नदी के क्षेत्र में जो नेपाल से निकलती है कोसी नदी, जो नेपाल से कोसी नदी निकलती है और गंगा में जाके मिलती है, तो ये जो कोसी नदी के क्षेत्र में दरभंगा, मधुबनी, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, खगड़िया, ये सब क्षेत्र में जो बेगूसराय, कुछ समस्तीपुर भी बोल सकते हैं, तो ये मिथिला के क्षेत्र थे, वो कोसी नदी के किनारे ये गणराज्य फली फूली थी, ठीक है। मिथिला के विदेह कोसी नदी, ठीक है। तो ये दस गणराज्य आपको याद रखिएगा, कपिलवस्तु नेपाल, सुसुमार पर्वत, केशपुत्र कलाम, कुशीमारा, पावा, पीपली वन के मरीच हिमालय क्षेत्र, कायकल्प के बुली शाहाबाद, वैशाली के लिच्छवी, रामग्राम के कोलिये और मिथिला के विदेह। ये दस गणराज्य बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, याद रखिएगा, आप नोट कीजिए। आपको हम पक्का विश्वास दिलाते हैं, बहुत कम ही लोग यहाँ वीडियो आप वीडियो में बता पाएंगे दस गणराज्य का नाम। हमने इसको बहुत मेहनत से लिखा है, आप लोग भी प्लीज़ आप इसको नोट करते चलिए, आप सभी से रिक्वेस्ट है भाई, ठीक है। अब है देखिए एक पीपली वन के मारिया, मारिया मतलब मौर्य भी बोल सकते, जो पीपली वन, ठीक है। तो पीपली वन जो है वो नेपाल हिमालय क्षेत्र में है। तो यहाँ मारिया नाम कैसे पड़ा, एक इंपॉर्टेंट चीज़ लेके आए हैं, देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पीपली वन के मारिया या मौर्य या मरीच ये हिमालय भाग में के क्षेत्र से संबंधित है। तो हिमालय भाग में क्या था, मोर की संख्या ज़्यादा हुआ करती थी, ठीक है, और वहाँ के लोग जो बसते थे वो क्षेत्रीय थे, क्या थे, क्षत्रिय थे। तो वहाँ जो मोर ज़्यादा था इसलिए उसके कह सकते हैं कि उसका नाम पीपली वन के मौर्य पड़ गया, ठीक है। याद ये ऐसे आसानी से याद रख सकते हैं, पीपली वन के मौर्य मतलब वहाँ मोर की संख्या ज़्यादा थी, ठीक है। अब है कि मगध, राजा मगध के नाम पर मगध पड़ा था। मगध किसके नाम पर पड़ा था, तो राजा मगध के नाम पर, ठीक है। हर्यक वंश, उसके बाद वंश का स्थापना हुआ, जैसे हर्यक वंश, मौर्य वंश, गुप्त वंश, ये सब वंश चलता रहा। लेकिन मगध के बारे में अगर जाना जाए तो मगध के राजा के नाम पर ही मगध नाम पड़ा था, ठीक है। कुल चौबीस राजा हुए थे, चौबीस या चौंतीस राजा हुए थे मगध में, छोटे छोटे राज थे। उसके बाद बिंबिसार और मगध साम्राज्य की स्थापना, अगर बात किया जाए मगध साम्राज्य की स्थापना तो बृहदत्त ने किया था। मगध साम्राज्य की स्थापना किसने किया था, बृहदत्त ने किया था। ये मगध जो मगध जो राजा थे, मगध का जो राजपाट था वो सात सौ से साढ़े तीन सौ ईसा पूर्वी तक चला था। ये मगध राजा, उसके जो राजपाट हुए, उसके जो चौबीस राजा हुए, वो सात सौ लेके साढ़े तीन सौ ईसा पूर्व तक साम्राज्य को मिल मतलब चलाए, ठीक है। मगध साम्राज्य की स्थापना बृहदत्त ने किया था। बृहदत्त के बाद ही हर्यक वंश आया, जो उनके स्थाप स्थापने करने वाले बिंबिसार थे, ठीक है। उसके बाद हर्यक वंश के बाद सीधा सब वंश चालू हुआ गया, स्टार्ट हो गया, लेकिन मगध साम्राज्य के बाद <clears throat> ही हुआ, ठीक है। अब आते हैं अंग के बारे में। तो अंग के बारे में पढ़ते हैं। अंग सोलह महाजनपद में तीन के तीन बिहार जनपद, तीन में तीन जो जनपद है वो बिहार से संबंधित था। तो एक मगध पढ़ा हमने और अब पढ़ेंगे अंग। अंग का प्राचीन नाम मालिनी था, याद रखिएगा भाई मेरे, नोट करते चलिए कि अंग का प्राचीन नाम क्या था, मालिनी था। नोट नहीं कीजिएगा तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगा, पढ़ तो लीजिएगा, याद कीजिएगा, लेकिन समझ में नहीं आएगा।
और जब नोट कीजिएगा तो आप कभी मतलब भूले भटके अगर कॉपी पलट के देखिएगा तो याद आ जाएगा कि अरे साला ये तो हमको प्राचीन नाम हमको अंग का मालूम नहीं था, जो लिखे हैं हुए हैं तो कितना फ़ायदा हुआ। फ़ायदा तो होगा ही क्योंकि हमने लिखा है, ठीक है। तो प्राचीन नाम मालिनी था। अब आधुनिक क्षेत्र कहा जाए कि अंग को, अंग का अभी तो पुराना नाम था अंग, लेकिन अब किस क्षेत्र में है, अभी वो अंग का नाम क्या परिवर्तित हो चुका है, कौन से क्षेत्र में नया नाम हुआ, तो उस आधुनिक नाम उसका भागलपुर क्षेत्र है, ठीक है। आधुनिक क्षेत्र उसका भागलपुर जो बिहार में पड़ता है, भागलपुर मुंगेर, ये अंग का क्षेत्र हुआ करता था बहुत पहले, ठीक है। अब वो आधुनिक क्षेत्र भागलपुर है। राजधानी चंपा नगरी हुआ था, अंग की राजधानी चंपा क्या था, और यही चंपा नाम कैसे पड़ा, तो चंपा नदी है वहाँ, चंपा नदी के किनारे है, ठीक है, चंपा नदी किनारे इसका नाम पड़ा था। और कहा जाता है कि राजा चंप के नाम पर चंपापुर पड़ा जा पड़ा था। एक बात और है, ये वर्णन भी है कि राजा चंप थे वहाँ के राजा, उन्हीं के नाम पर चंपापुर पड़ा था, ठीक है। इसके एक बंदरगाह थे। अब देखिए ऑब्वियसली जैसे कि <clears throat> कोई भी राज होगा, बड़ा राजपाट होगा, तो ज़्यादातर आप जानते ही हैं कि कोई भी वंश चाहे कोई भी साम्राज्य हमेशा नदी के किनारे ही बसा है, बड़ी बड़ी नदी के किनारे बसा है। चाहे आज ही अभी आज के डेट में देख लीजिए, बड़े बड़े शहर भी बड़े बड़ी नदी के किनारे से, पटना हो गया, भागलपुर हो गया, बक्सर हो गया, कानपुर हो गया, बनारस हो गया, ये सब नदी के किनारे ही बसा है दोस्त। तो चंपा नदी के किनारे चंपा नगर था, तो वहाँ एक बंदरगाह हुआ करता था। बंदरगाह मतलब क्या, वही जहाज को इधर उधर, मतलब जैसे प्लेटफॉर्म होता था, जंक्शन होता था, ट्रेन ले जाने आ जाने का रास्ता वहाँ पर लगाया जाता था, तो वही बंदरगाह था। वहीं से क्या होता था, व्यापार होता था समुद्री रास्ते से, नदीय रास्ते से, ठीक है। तो वो अश्वपुर क्या था, बंदरगाह था अंग का, अंग का बंदरगाह अश्वपुर था। ये कहीं नहीं मिलेगा, नोट करो मेरे भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ते चलिए। चलिए ठीक है, देखिए, और अंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र भी रहा है। इसमें अंग में बारहवीं तीर्थंकर वासुपूज्य, जो बारहवीं तीर्थंकर जैन तीर्थंकर थे, तीर्थंकर थे वासुपूज्य, इनका जन्म एवं मृत्यु स्थल यही रहा है अंग। चौबीस तीर्थंकर पढ़ेंगे ना आगे, हमने वीडियो हम लोग पढ़ेंगे आगे, जैन के कितने तीर्थंकर थे सबके बारे में पढ़ेंगे। तो जो बारहवें तीर्थंकर थे वासुपूज्य, उनका जन्म एवं मृत्यु स्थल अंग में ही रहा, मतलब चंपानगर में ही रहा, ठीक है। और अगला देखिए कि कहा जाता है कि चंपक वृक्ष की संख्या यहाँ ज़्यादा थी, चंपक वृक्ष की संख्या उस चंपा नगरी में ज़्यादा थी, इसलिए इसका नाम भी चंपक पड़ा, ठीक है। ये वर्णन है, ये चीज़ कहा जाता है, ठीक है, वहाँ चंपक वृक्ष की संख्या ज़्यादा थी, ठीक है। और <clears throat> वैदिक वैदिक सभ्यता में चले तो, और इसका बात करें हम लोग महाभारत की बात करें, वैदिक पुराण की, तो जो कर्ण राजा थे उनकी राजधानी भी अंग ही थी। अंग जो आज के डेट में मुंगेर भागलपुर में है, ठीक है। तो कर्ण राजा की राजधानी मुंगेर अंग भी थी जो बिहार में है, ठीक है। एक चीज़ है याद रखिएगा, नोट कीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। कभी कभी bpsc में आपको क्या पूछ देगा, इस इस पुस्तक की रचयिता किसने की, इस सूत्र की रचयिता किसने की, और खासकर बिहार से संबंधित जो भी ग्रंथ हुआ करते हैं चाहे पुस्तक हुआ करते हैं। देखिए एक है दसवैलिक सूत्र, ठीक है। दसवैलिक सूत्र की रचना किसने की? दसवैलिक सूत्र की रचना हम टिक लगा देते हैं, भी भी आई लिख भी देते हैं, नोट कर भी लीजिए आप लोग कि दसवैलिक सूत्र संभवनाथ आचार्य ने किया था। कौन किया था? संभव आचार्य, संभवनाथ आचार्य ने दसवैलिक सूत्र की रचना की, याद रखिएगा। तो ये अंग है। अब आगे पढ़ते हैं लिच्छवी के बारे में। तो लिच्छवी, इसको वज्जी भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो लिच्छवी गणराज्य, हमने अभी तुरंत ही कहा था कि लिच्छवी गणराज्य बौद्ध के समय में बहुत शक्तिशाली था। मगध के बाद लिच्छवी ही साम्राज्य, लिच्छवी भी शक्तिशाली था, क्योंकि यहाँ दुनिया का सबसे सर्वप्रथम गणतंत्र की स्थापना यही लिच्छवी गणराज्य में ही किया गया। और लिच्छवी गणतंत्र मतलब कि राजाओं द्वारा राजतंत्र नहीं, जन द्वारा बनाया गया वो तंत्र जो अपना एक प्रधान चुनता है, वो अपना वोटिंग करता है और अपने द्वारा सब आदमी सहमति से बैठा के और एक राजाओं को चुनता है, वो गणराज कहलाता है। और राजतंत्र क्या कि हम राजा तो हमारा बेटा राजा, हमारा बेटा राजा तो हमारा पोता राजा, तो ये राजतंत्र हुआ करता था। लेकिन लिच्छवी गणराज्य दुनिया का प्रथम गणराज्य हुआ करता था जो गण जन द्वारा चुना जाता था, ठीक है। तो लिच्छवी नाम कैसे पड़ा भाई? अब कोई पूछेगा कि लिच्छवी नाम कैसे हुआ, तो लिच्छवी लीच नामक लीच नामक महापुरुष के नाम पर पड़ा लिच्छवी, ठीक है। लिच्छवी लीच नामक महापुरुष थे, उसी के वंशज के नाम पर पड़ा लिच्छवी, ठीक है। और ये क्षेत्र आधुनिक क्षेत्र मुजफ्फरपुर वैशाली से संबंधित है, याद रखिएगा, नोट करिए भाई, एकदम नोट कर लीजिए। नोट नहीं कीजिएगा तो पढ़वे कीजिएगा, कितना तक पढ़ेगा पंचवर्षीय। हमारे गुरुजी कहा करते थे सर, समझे सर, हमारे गुरुजी कहा करते थे कि पढ़ना है तो सही से पढ़ो, पंचवर्षीय योजना के चक्कर में मत रहो। गवर्नमेंट भी आजकल पंचवर्षीय योजना पर वैकेंसी देती है, कोई वैकेंसी आती है तो आती कहाँ है, वो तो पंचवर्षीय योजना के तहत चलती है। तो पढ़ना है तो पढ़ना, लेकिन पंचवर्षीय योजना नहीं बनना है, ठीक है। पढ़ते रहना, आना तो ना पढ़ना है तो बहुत सारा ऑप्शन है, लेकिन नोट करते चलना है ताकि याद रहेगा, कभी एग्जाम के समय में पलट के देख सकते हैं आप, ठीक है। तो हाँ, पंचवर्षीय योजना नहीं रे भाई। <laughs> चलिए, महावीर का जन्म स्थल वैशाली में ही हुआ था। अब जो लिच्छवी जो वैशाली क्षेत्र का था, ये वैशाली है, वैशाली, वैशाली, ठीक है, विशेषता इसकी राजधानी मुजफ्फरपुर लिच्छवी है। तो जो ये वैशाली क्षेत्र था, ये महावीर का जन्म स्थल भी है यहाँ पर भाई। कुंडग्राम महावीर का जन्म स्थल है जो वैशाली में ही है, और ये लिच्छवी गणराज्य में हुआ, ठीक है। महात्मा बुद्ध के प्रथम गुरु अलार कलम, याद रखिए क्वेश्चन पूछा है मेरे भाई, पलट के देख लो ना कि महात्मा बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे, अलार कलम, ठीक है। अलार कलम वैशाली के ही थे और यहीं पर महात्मा बुद्ध ने जाके अलार कलम से दीक्षा प्राप्त की थी, ठीक है। तो ये लिच्छवी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इसको लेके चलिए, ठीक है, पढ़ते चलते हैं, ठीक है। कौन कौन से सवाल आते हैं लिच्छवी गणराज्य के मामले में, ठीक है। तो बौद्ध स्तूप, और अगला देखिए, बौद्ध स्तूप की खुदाई उन्नीस में की गई, तब पता चला कि क्या है कि लिच्छवी गणराज्य से संबंधित जो लिच्छवी गणराज था वो बौद्ध से संबंधित है, क्योंकि बौद्ध का स्तूप वैशाली से मिला है। तो जब उन्नीस में इसकी खुदाई हुई तो पता चला कि बौद्ध स्तूप एक लिच्छवी गणराज्य में वैशाली में भी है, ठीक है। अब है, हमने बताया, अब अगला है दुनिया का सर्वप्रथम गणराज्य, प्रथम सर्वप्रथम सबसे पहला गणराज्य लिच्छवी गणराज्य हुआ करता था। सत, कितना सदस्य थे? सतहत्तर जीरो सात, मतलब सात हजार सात सौ सात सदस्य थे। इन्होंने सभी आदमी ने मिल के एक राजा को नियुक्त करते थे और उसमें कोई छोटा बड़ा नहीं था, सब एक समान था। ये नहीं था, राजतंत्र नहीं था कि वो राजा बन गया उसके बाद वो राजा बनेगा, उसका बेटा राजा बनेगा, उसका पोता राजा बनेगा, ऐसे नहीं था। वहाँ गणराज था। <clears throat> हम मतलब सब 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 सदस्य मिल के हमको अगर राजा चुना, फिर अगले बार में हम सब आदमी मिल के उसको राजा चुनेंगे, तो वो गणराज था, ठीक है। अब है अजातशत्रु ने लिच्छवी वैशाली को जीत लिया। देखिए उस समय तक लिच्छवी मतलब क्या थी, अजय थी। बुद्ध उस समय जब थे, बुद्धकालीन था, तो उस समय कहा गया था कि लिच्छवी को कोई जीत नहीं सकता, इसको कोई भेद नहीं सकता। तो क्या था कि दुनिया का प्रथम गणराज्य कौन था? लिच्छवी था, ठीक है। कितने सदस्य थे? तो सतहत्तर जीरो सात सदस्य थे जो क्या करते थे, राजाओं को चुनते थे, ठीक है। राजतंत्र नहीं था, गणतंत्र था, ठीक है। अब अजातशत्रु ने लिच्छवी को जीत लिया। मगध साम्राज्य के बाद अगर कोई सम, समृद्ध और शक्तिशाली साम्राज्य था, चाहे वहाँ जनपद था, तो वो लिच्छवी था। बट अजातशत्रु जो हर एक वंश के शासक थे, अजातशत्रु, बिंबिसार का बेटा अजातशत्रु, उन्होंने क्या किया, लिच्छवी को जीत लिया, ठीक है। अब देखिए वैशाली, एक क्वेश्चन आता है वैशाली, वैशाली विशाल नामक राज्य जो थे, ठीक है, इक्ष्वाकु के पुत्र विशाल ने वैशाली राजा रा, क्या राज की स्थापना की, ठीक है। तो विशाल नामक राजा ने वैशाली की स्थापना की, उन्हीं के नाम पर वैशाली पड़ा, ठीक है। <clears throat> अब क्या है कि गुप्त शासक, ठीक है, ठीक है, गुप्त शासक चंद्रगुप्त मौर्य, सॉरी गुप्त शासक चंद्रगुप्त और उसकी पत्नी कुमार देवी का भी, कुमार देवी, उनके द्वारा जो सिक्का, मतलब सिक्का जारी किया गया, उस सिक्का के क्या था, उस सिक्का पर लिखा गया था, क्या लिखा गया था, लिच्छवय, लिच्छवय नाम क्या किया गया उस पर मिला है। जो उनके द्वारा जो चलाया गया सिक्का है उस पर भी लिच्छवी का नाम मिला है, ठीक है, इतना सा याद रखिएगा। तो ये लिच्छवी गणराज्य हुआ, ये अगध और ये मगध, तो ये आपका तीनों महाजनपद खत्म हुआ। देखिए आप लोग प्लीज़ आप लोग नोट कीजिए, बहुत बढ़िया चीज़ है, आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। और इसी तरह हम आगे भी वीडियो लेते आएंगे। और अगर आपका <laughs> आप अपना राय ज़रूर बताइए हमारा वीडियो कैसा लगा, कैसा लगा आपको। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल UPKAR study को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तब तक के लिए जय हिंद।